नमस्कार साथियों मैं भानुप्रिया बेरागी GLC IS से आप सभी कहार दिख स्वागत करती हूँ आज हम जोग्रोफी के 100 मारकर क्योशन देखेंगे तो देखते हैं हमारा पहला क्योशन Divide Northern Great Plain of India into Regional Divisions Northern Great Plain जो है इंडिया का उसके Regional Divisions लिखने हैं तो पहले हम इसका इंट्रो देंगे The Northern Great Plain of India are called Indo-Gangetic Plains The Plains were formed in the Pleistocene and Holocene period The Northern Plain is divided into four regions जो Northern Great Plain है इंडिया का उसे हम इंडो गैंगेटिक प्लेन भी बोलते हैं और यह प्लेन जो है प्लिस्टोसीन और होलोसीन पिरियेड में बना था और जो नदरन प्लेन है उसको फोर रिजन्स में डिवाइड किया गया है जो इस प्रकार है भाबर, तराई, खादर और बांगर तो इसको मैंने पहले एक पैटर्ण में डिवाइड कर दिया है फिर यहां साइड में पूरा दिखा दिया है कि पहले हीमालय जो माउंटिन वगिरा है उसके बाद जो उनके चोटे-चोटे टुकुडे होते हैं वो भाबर फिर वो और टुकडे बनते हैं वो तराई पर उसके बाद बांगर नेरो बेल्ट है जो कि शिवालिकी स्लोप है उनके पेरेलल में यह ढता है भाबर रिजन और और ओल रिवार्स and streams are disappear और जो भाबर रीजन है इसके अंदर जो रीवर्स और स्ट्रीम्स जो इसमें फ्लो होती है वो फ्लो तो होती है पर वो दिसपीर होती है तिक्ती नहीं है नेक्स्ट tavoor inward..? तरही रीजन है वह वैड और और स्वामपी और मार्शी लैंड वाला रीजन होता है मिन्स की थोड़ी दलदली जो मिट्टियां होती है वो यहां पाई जाती है तराईरीजन में और जो rivers और streams जो की भाबारीजन में disappear होती है मिन्स भाबारीजन में नहीं दिखती है वही reverse तराईरीजन में आने के बाद दिखने लग जाती है अगला है bangar तो जो भाबर रीजन है वो नदर्न प्लेन का सबसे बड़ा रीजन है और यह जो है इसमें ओल्ड अल्यूवियल सोईल पाई जाती है और इसका जो लोकिशन है वो जो फ्लोड प्लेन होते हैं उनसे थोड़ा सा उपर यह लाइस करते हैं नेक्स्ट है खादर तो जो खादर रीजन है वो न्यू और यंगर डिपोजिट्स है नए डिपोजिट्स है जिनने हम न्यू अलूवियल सोईल भी केते हैं और यह जो रीजन है यह फॉर्थ रीजन ऑफ नदर्न प्लेन यह नदर्न रीजन का जो है फॉर्थ पार्ट है जिसे कि तरभांगर भाबर तराई यह हैं उनके बाद फॉर्थ नमर फे खादर आता है और यह जो लेंड है काफी फर्टाइल होती है और एग्रिकल्चर के ल तो हमने टाइप बताने है उसका डिस्रिवीशन बताना है इंडिया में तो इसमें जichen काफी बदा लिखा है तो आप लोगों को इतना बदा नहिंद लिखना है तो चोटा ही लिखना है और सिर्फ आविस में इंट्रोड़क्शन में सोईल की डेफिनिशन लिख सकते हैं काफी इतना चलेगा, मैंने काफी बड़ा लिखा है सोईल is a very important natural resource that nature has provided to us सोईल is the mixture of organic and inorganic materials on the surface of earth that provide the medium for plant growth the Indian Council of Agriculture Research has classified Indian soils into 8 categories तो सोईल जो है वो एक natural resource है जो कि हम nature ने में प्रोवाइड किया है और सोईल जो है वो organic और inorganic materials का mixture है और जो Indian Council of Agriculture Research है ICAR इनके द्वारा जो इंडियन सोईल से उनको add categories में डिवाइड किया गया है वो ऐसे हैं, aluvel black soil, red soil laterite soil mountainous soil, arid and desert soil, saline soil alkaline soil और wet and marshy soil तो यह add categories है जिनमें ICAR ने soils को डिवाइड किया है तो हम एक के को deep में पढ़ेंगे aluvel soil it constitute about 43% of total land area it considered as most fertile soil which found manly in coastal and deltaic region तो जो aluvel soil है, वो total land area है इंडिया का, उसका 43% पर है निलती है और यह जो है, काफी fertile soil मानी जाती है, सबसे जादा fertile होती है, और यह जो है manly, deltaic और coastal region में पाई जाती है, next है black ragur soil, it formed by lava and suitable for cotton, it is rich in aluminium, calcium, iron, lime, etc तो जो ragur या black soil है यह लावा से बनती है और यह सबसे जादा अच्छी cotton के production के लिए होती है और यह जो aluminium, calcium, iron इन सब की मात्रा इसमें काफी अच्छी होती है मिन्स यह इन सब में रिच है next है red soil formed from crystalline and metamorphic rocks it's red color due to iron content तो जो red soil है वो metamorphic process से बनती है, metamorphic rocks जो है उन से बनती है और इसका color red होता है क्योंकि इसमें iron content होते हैं इसलिए इसका color red होता है laterite soil it is formed in area of heavy rainfall due to washing away of lime and silica from top soil तो जो letterite soil है वो जब heavy rainfall होता है और heavy rainfall होने की वज़े से जो lime और silica है top soil का, upper soil का उसका lime और silica जो है वो washing away हो जाता है means वहाँ से heavy rainfall होने की वज़े से silica और lime stone का बहे जाना और फिर जो soil बसती है वो होती है letterite soil और next है forest and mountainous soil it is formed by mechanical weathering caused by rain, snow, etc. और acidic in nature अगली है हमारी arid and desert soil it is generally sandy and saline in nature तो जो arid or desert soil है वो sandy होती है थोड़ी रेतिली टाइप की होती है और उसका जो nature है वो saline होता है और saline and alkaline soil इस soil को हम उसारा soil भी कहते है also known as asara soil infertile for agriculture और यह जो है agriculture के लिए अच्छी नहीं होती है saline और alkaline soil जो है वो infertile होती है agriculture के लिए wet and marshy soil also known pt and organic soil तो जो wet और marshy soil है इसको हम pt या organic soil भी कहते हैं अब यहाँ पर आपको मेब बना के दिखाना है कि कौन सी soil किस जगह पर मिलती है तो यह एक छोटा समय पर फिर इस तरीके से आप शोग करें कि कौन सी जो soil है वो किस जगह पर और किस एरिया में पाई जाती है अब नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेशन है बाई एडजासेंट एरिया आफ्टर कटिंग देर बेंक दो कंडिशन इस काल्ड फ्लर्ड सच कंडिशन अब्जर्वड एं कोस्टल एरिया तो जो जब इस ट्रीम्स मिन्स जो पानी की या महासागरों की जो धाराएं है वो उनका पानी जो किनारा है उस किनारे से भी अंदर ले आती है जो लेंड एरिया है उस लेंड एरिया को काट कर भी लेंड एरिया के अंदर के और बहे जाती है तो उससे फ्लर्ड आता है तो उसी कंडिशन को हम फ्लर्ड केते हैं और यह जो कंडिशन है यह स्पेशली जो coastal area होते हैं 30 शेत्र उनमें दिखाई रहती है National Flood Commission divided flood affected areas in three category on the basis of frequency तो जो National Flood Commission है इसने flood affected areas को three category में divide किया है उसकी frequency के बेस पर पहला है area of maximum frequency the area where flood occur every year means maximum frequency area मतलब एसा area जहाँ पर हर साल flood आते हैं जैसे कि ब्रह्मपुत्र वेली, Lower Ganga Valley, Delta Reasons of Godavari, Krishna, Mahanadi and Kaveri, Basins of Rivers like Gandak, Kosi, etc. इन सबी areas में हर साल लगबग जो flood है वो देखने को मिलता है इसलिए इनको maximum frequency वाले area में रखा गया है दूसरा है हमारा areas of medium frequency आप medium frequency वाले areas देखेंगे these areas are affected by floods in five or less years तो ये ऐसे area से जहाँ पर 5 साल के मतलब हर साल नहीं आता है flood और मालो 5 साल के अंदर लगबग लगबग 5 या उन से कम साल में है जो है flood आता रहता है और तो उसको medium frequency area केते है most of flood affected areas are included in इसमें भी कई ऐसे areas है वो आप देखिएगा ऐसे medium frequency वाले areas कौन-कौन से है अगला है areas of minimum frequency these are the areas receiving less rainfall but in this area flood conditions are observed due to sudden cloud burst तो ये जो minimum frequency वाले area है यहाँ पर पानी कम आता है तो इस वज़े से ज्यादा flood हो नहीं पाते है लेकिन कभी कभी यहाँ पर बादल फटने से अच्छानक से बादल फट जाते है landlock state जिनके किनारे जिनका पानी से ज्यादा संबंध नहीं होता चैसे कि MP हुआ और इस तरीके से राजस्थान हुआ जो landlock होते हैं वहाँ पर वो minimum frequency areas में आएंगे और अब इसको हम map में show कर देंगे in flood affected areas को यह इस तरीके से map बना कि आप दिखा दीजिएगा अब हम अपना आगला question देखते हैं हमारा next question है discuss the structure of atmosphere atmosphere का structure जो है वो discuss करना है अब एक mistake जो है वो अक्सर स्टुडेंट से हो जाती है वो यह है कि atmosphere का structure पूछा है तो structure में हम लिखेंगे troposphere, stratosphere इनके बारे में लिखेंगे और अगर composition of atmosphere पूछे तो फिर हम उसमें बताएंगे gases के बारे में कि nitrogen इतनी है CO2, oxygen वगरा इतनी है वो होता है composition of atmosphere और structure of atmosphere में हम troposphere, stratosphere इनके बारे में बताएंगे तो start करते हैं question and atmosphere is the layer of gases surrounding a planet or other celestial body let we see the structure of atmosphere atmosphere तो atmosphere जो है उसमें gases की बहुत सारी layers होती है बहुत सारी gases की layers होती है और यह सिर्फ अर्थ पर ही नहीं है इसे बहुत सारे प्लानेट से जहांपर atmosphere मिलता है means इसको हम ऐसा नहीं लिखे हैं कि सिर्फ अर्थ में ही atmosphere ऐसा की किसी भी celestial body में यह atmosphere होता है जिसमें जो gases की layer से वो पाई जाती है इसमें हम पहला देखेंगे troposphere it is the lowermost and important layer of atmosphere as all the weather phenomena occur in this layer and its temperature decrease with increasing height तो जो troposphere है यह क्या सबसे lowermost layer है so lowermost layer है atmosphere की और इसकी सबसे में बात है कि यहाँ पर weather phenomena मिलता है means कि जो मोसमी क्रियाएं होती है जैसे कि बिजली का कड़कना, पानी का गिरना, बारिश होना इस तरह की जो weather phenomena से है वो सारे troposphere में होते है और यह जो है इसमें temperature जो है कम होता है जैसे-जैसे height increase होती है तो यह आदकना है troposphere में temperature decrease होता है जैसे-जैसे height increase होती है वैसे-जैसे temperature decrease होता है दूसरी layer है हमारी stratosphere there is a presence of ozone layer it is free from weather hence it is preferred by pilots to fly their aeroplanes तो जो stratosphere है वहाँ पर इसकी खास बात है कि वहाँ पर ozone layer जो है वो मिलती है और यहाँ पर weather condition नहीं होती है क्योंकि weather तो troposphere में होती है तो यहाँ पर weather condition नहीं होती है इस वज़े से जो pilots है वो अपना aeroplane यहाँ पर उड़ाना पसंद करते हैं तिसरी है है हमारी mesosphere temperature decreases with increasing height and reaches up to 100 degree Celsius which is minimum temperature of atmosphere तो जो mesosphere है इसमें क्या होता है कि जैसे जैसे height increase होती है वैसे वैसे temperature decrease होता है और यह जो temperature है वो 100 degree से भी उपर पहुच जाता है mesosphere में जो कि minimum temperature होता है अपने atmosphere का next है ionosphere, electrically charged और ionized particles are abundantly found in it and temperature increases with increasing height this layer reflect back the radio waves तो जो ionosphere है इसमें electrically charged particles हमें बहुत सारी abundantly means बहुत सारी मातरा में मिलते हैं और यहाँ पर जो temperature है वो increase होता है height जैसे height increase होगी वैसे वैसे temperature भी इसमें increase होगा और इसमें क्या होता है कि जो radio waves से वो सारी reflect होके वापिस reflect होके हमारे पास आती है जैसे कि हम phone पे बात करते हैं तो वो जो भी उसके signals है वो पहले ionosphere में पहुचते है फिर वहां से reflect होके जैसे दुसरे से हम परसन से बात करें उसके पास पहुचते हैं ऐसा अगली है exosphere, electrically charged particles are found in layer 2 तो electrically charged particles है वो exosphere में भी मिलते हैं मिन्स कि ये ionosphere में तो होते ही है पर exosphere में भी मिलते हैं and there are separate layers of N2O2 helium and hydrogen में यहाँ पर जो nitrogen, oxygen और helium और hydrogen जो है उनकी भी एक separate layer भी मिलती है, artificial satellites are found in it और जो satellites है, artificial satellites वो भी exosphere में मिलती हैं अब इसका हम एक छोटा से diagram बना के दिखा देंगे इस तरीके से तो ये देख लीजिए ये मैंने पूरा अच्छा से diagram बनाया है कि ट्रोपोस्फियर है, यहाँ पर lightning बिजली अगरा चमक सकती है, बादल बना के बारिज भी करवा दिए कि बारिज भी होती है यहाँ पर होता है, और यह 8 km और इधर साइड में 8 km और इधर साइड में 8 km तक की लेयर होती है, लेकिन अगर हम पोलार पर नहीं है और हम दुसरे एरिया में है तो वहाँ पर यह 18 km तक की हो सकती है दुसरी है स्टेटोस्फियर, यह 8 km, यह 30 km तक होती है, यह पर एरोप्लेंस पगेरा उड़ाए जाते हैं, ओजोन लेयर 50 km तक होती है, फिर ओजोन लेयर मिंस कि इसके अंदर आईगी, मैसोस्फियर में 80 km तक, और फिर आइनोस्फियर 640 km और लास्ट में एक्जोस्फियर एक्जोस्फियर में artificial satellites होती है, आइनोस्फियर में जो meteors होते हैं, वो इसमें होते हैं और radio waves होती है, तो आज की question हम यही समाप्त करते हैं, धन्यवाद मिलते हैं अगली वेडियो में नई questions के साथ